नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। दोस्तों, दिवाली पर्व की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ। आज हम आपको दिवाली मनाने के कुछ रोचक तथ्यों के बारे में जानकारी देंगे। भारतवर्ष में मनाए जाने वाले सभी त्योहारों में दीपावली का सामाजिक और धार्मिक दोनों दृष्टि से अत्यधिक महत्व है। इसे दीपोत्सव भी कहते हैं। तमसोमा ज्योतिर्गमय अर्थात अंधेरे से ज्योति अर्थात प्रकाश की ओर जाइए, यह उपनिषदों की आज्ञा होती है। कई सप्ताह पूर्व ही दीपावली की तैयारियाँ आरंभ हो जाती हैं। लोग अपने घरों, दुकानों आदि की सफ़ाई का कार्य आरंभ कर देते हैं। घरों में मरम्मत, रंग रोगन, सफेदी आदि का कार्य होने लगता है। लोग दुकानों को भी साफ़ सुथरा कर सजाते हैं। बाजारों में गलियों को भी सुनहरी झंडियों से सजाया जाता है। दीपावली से पहले ही घर मोहल्ले, बाज़ार सभी साफ़ सुथरे व सजे धजे नज़र आते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम आपको दीपावली मनाने के कुछ रोचक तथ्यों के बारे में बताएँगे। सबसे पहले एक निवेदन उन सभी दर्शकों से जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, कृपया हमारे चैनल की सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा। हिंदू धर्म में मान्यता है कि दीपावली के दिन अयोध्या के राजा श्री राम ने लंका के अत्याचारी राजा रावण का वध किया था। वध करने के बाद वे अयोध्या वापस लौटे थे। उनके अयोध्या लौटने की खुशी में वहाँ के निवासियों ने दीप जलाकर उनका स्वागत किया था और खुशी मनाई थी। उसी दिन से दीपावली का त्योहार मनाया जाने लगा। दिवाली के एक दिन पहले राक्षस नरकासुर ने सोलह हज़ार औरतों का अपहरण कर लिया था। तब भगवान श्री कृष्ण ने असुर राजा का वध करके सभी औरतों को मुक्त किया था। कृष्ण भक्ति धारा के लोग इसी दिन को दीपावली के रूप में मनाते हैं। एक पौराणिक कथा के अनुसार भगवान विष्णु ने नरसिंह रूप धारण कर हिरण्यकश्यप का वध किया था। इसी दिन समुद्र मंथन के दौरान लक्ष्मी व धन्वंतरी प्रकट हुई थी।
इस दिन सभी सिख अपने तीसरे गुरु अमरदास जी का आशीर्वाद लेने के लिए इकट्ठा होते हैं। 1577 में इसी में दिन स्वर्ण मंदिर का शिलान्यास हुआ था और इसके अलावा 1619 में कार्तिक अमावस्या के दिन सिखों के छठे गुरु हरगोबिंद सिंह जी को जेल से भी रिहा किया गया था। जैन धर्म में दीपावली के दिन का काफ़ी बड़ा महत्व होता है। इस दिन आधुनिक जैन धर्म की स्थापना के रूप में मनाक्ष जाता है। इसके अलावा दिवाली के दिन जैनियों को निर्वाण भी प्राप्त हुआ था। इस दिन आर्य समाज के संस्थापक महर्षि दयानंद ने भारतीय संस्कृति के महान जननायक बनकर दीपावली के दिन अजमेर के निकट अवसान लिया था। इसके अलावा मुगल सम्राट अकबर ने शासनकाल में दौलत खाने के सामने 40 गज ऊँचे बाँस पर एक बड़ा दीप जलाकर लटकाया जाता है। वहीं शाह आलम द्वितीय के समय में पूरे शाही महल को दीपों से सजाया जाता था। इस मौके पर हिंदू और मुसलमान दोनों मिलकर पूरे हर्ष और उल्लास के साथ इस त्योहार को मनाते थे। तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। एक बार फिर से दीपावली पर्व की आपको और आपके परिवार परिवार को हार्दिक शुभकामनाएँ। आपका यह पर्व मंगलमय हो।